Hello and welcome to Shaurya Bharat. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shaurya Bharat defence Yodha YouTube channel पर। जैसा कि हमारा जो टॉपिक चल रहा था, टॉपिक का नाम है मोशन। तो मोशन में हमने सबसे पहले बात की थी ट्रांसलेटरी मोशन के बारे में। सबसे पहले जाना था कि मोशन क्या होता है, ठीक है, और एक हमने जो डिटेल्ड डिस्कशन किया था वो किया था हमने ट्रांसलेटरी मोशन पर। आज हम उसी में आगे जानेंगे रोटेशनल मोशन के बारे में, ठीक है। तो जो जो हमने पढ़ लिया था एक बार आप सभी को बता देते हैं। देखिए, मोशन की डेफिनेशन हमने पढ़ा था, फिर उसके बाद टाइप्स ऑफ मोशन पढ़ा था, सर्कुलर मोशन क्या होता है ये जाना था, ऑसिलेटरी मोशन जो कि पीरियडिक मोशन का एक स्पेशल टाइप है वो हमने डिस्कस किया था। इसके अलावा देखिए आगे बढ़ें उससे पहले आपको बता दूं कि इस बार जो आर्मी के जो भर्ती हुई थी उसमें shaurya bharat के 278 सिलेक्शंस हुए। इसके अलावा जैसा कि आपको नीचे स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, 3800 से ज़्यादा सिलेक्शंस दे चुका है shaurya bharat. तो अगर आप भी किसी डिफेंस की तैयारी करना चाहते हैं और चाहते हैं कि डिफेंस में आप अपना करियर बना सकें, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, एक सिंपल सा काम करना है, एक सिंपल सा स्टेप लेना है, और वो ये है कि आप Shaurya Bharat app डाउनलोड करें और आज ही उस कोर्स में एनरोल करें, जिस भी कोर्स में आप एनरोल करना चाहते हैं, ठीक है। फ़ायदा क्या क्या होगा, तो देखो इस ऐप के अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जिससे आपको आपकी तैयारी में बहुत हेल्प मिलेगी। सबसे पहले E-Books वाला सेक्शन देख लें, यहाँ पर आपको सारा स्टडी मटेरियल आपने जो कोर्स में एनरोल किया है उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। प्रैक्टिस पेपर देखिए, बहुत सारे प्रैक्टिस पेपर अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा लाइव एग्जाम की सुविधा मिल रही है आपको, आप लाइव क्लासेस ले सकते हैं, अपने मेंटोर से बात कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए रिकॉर्डेड Video Lectures भी अवेलेबल हैं। डाउट बॉक्स में जाकर के आप अपने जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेरीज हैं, वो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं, उसका जवाब हमारी टीम आपको उसका रिप्लाई करेगी, ठीक है। ऐसे ही और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, ये आपको तब पता चलेगा जब आप उस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए आगे जानते हैं इसके बाद हमने क्या डिस्कस किया था। पीरियोडिक मोशन मैंने बताया था कि पीरियोडिक मोशन भी दो तरह के होते हैं, है ना, मतलब इसको भी हम आ, कुछ कैटेगरी में बांट सकते हैं। जैसे पीरियोडिक मोशन में एक तो सर्कुलर मोशन टाइप आ जाता है ना, जिसके अंदर क्या होता है, ऑब्जेक्ट ऐसे एक ही डायरेक्शन में चल रहा होता है ऐसे, ठीक है। पर ज़रूरी थोड़ी ना है कि वो एक ही डायरेक्शन में चले, पाथ को रिपीट करना ही इसका मेन मोटिव होता है। तो उसमें ऐसे भी कर सकता है जैसे सिंपल पेंडुलम करता है, है ना, तो उसको ऑसिलेशन कहते हैं। तो ये सब मैंने पढ़ाया था पहले आपको, ठीक है। इसके अलावा हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में जाना था, फिर स्पीड और वेलोसिटी के बारे में जाना था, स्पीडोमीटर ऑडोमीटर क्या होता है, एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, एवरेज स्पीड क्या होता है, उस पर हमने क्वेश्चंस भी लिए थे। फिर एक्सेलरेशन के बारे में जाना था, ये कुछ जो इक्वेशंस ऑफ मोशन है इसको हम कैसे यूज़ करें ये भी जाना था। इसके अलावा देखिए मोमेंटम के बारे में हमने बात किया था, मोमेंटम का फॉर्मूला भी जाना था। और मोमेंटम क्या होता है एक बार वापस बता देता हूँ आपको। I is equals to, formula होता है I is equals to F into delta T. I is equals to क्या होता है, F into delta T. But most of the questions के अंदर आपको आई की वैल्यू निकालने के लिए डेल्टा पी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। डेल्टा पी होता है चेंज इन मोमेंटम, ठीक है। एक मिनट रुकना, ये इम्पल्स है, ठीक है, यहाँ मोमेंटम लिखा हुआ है। मोमेंटम का फॉर्मूला होता है P equals to M V. ये जो आई है ना ये इम्पल्स है, ये क्या है, इम्पल्स, ठीक है। हम्म, इम्पल्स जो हमने पढ़ा था, है ना। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया था एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के बाद हमने जाना था एंगुलर वेलोसिटी के बारे में, और अब इसी के आगे हम एंगुलर एक्सेलरेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। मतलब लास्ट क्लास में हमने एंगुलर एक्सेल एंगुलर वेलोसिटी तक हमने डिस्कस किया था। जो आज का टॉपिक है वो है एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। जान लेते हैं इसके बारे में फटाफट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम्म, देखिए एंगुलर एक्सेलरेशन, एंगुलर एक्सेलरेशन जो है क्या होता है, the time rate of change of angular velocity, या यूँ कह दो कि d omega by D T को ही हम क्या कहते हैं, अल्फा कहते हैं। यानी कि अगर हिंदी में अगर इसको कहें तो ये कह सकते हैं कि भाई ये कहते हैं कोणीय त्वरण कहते हैं। और कोणीय त्वरण होता है क्या, rate of change in angular velocity, यानी कि क्या बोलते हैं हम इसको, इसको हम कहते हैं कोणीय वेग में परिवर्तन की दर, ठीक है, rate of change in angular velocity, या यूँ कह दो कोणीय वेग में परिवर्तन की दर, इसी को हम क्या कहते हैं, अल्फा कहते हैं। और अल्फा कैसे लिखेंगे हम, देखिए यहाँ ध्यान देना, आप सभी को पता होगा अल्फा निकालने के लिए, क्योंकि इसको हम नापते हैं किसमें, रेडियन में, रेडियन में पर सेकंड में नापते हैं, किसमें नापते हैं भाई, रेडियन पर सेकंड में नापते हैं, ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पर रेडियन पर सेकंड, और टाइम को नापते हैं हम सेकंड में, ठीक है, क्लियर है।
सो अल्फा जो है, अल्फा हमारे पास है, ये है एंगुलर, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो एंगुलर एक्सेलरेशन का हम क्या निकाल रहे हैं, एसआई यूनिट। क्या निकाल रहे हैं, एसआई यूनिट, एसआई यूनिट। तो क्या आया हमारे पास, देखो रेडियन पर सेकंड स्क्वायर आ गया, आ गया ना, ये देखो। अब इसका डायमेंशन फॉर्मूला कहाँ से निकाल रहे हैं हम, क्योंकि रेडियन के लिए हम कुछ यूज नहीं करते हैं, तो सेकंड के लिए यूज करेंगे तो क्या आएगा, टी की पावर माइनस टू। क्लियर है? चलिए अब बात कर लेते हैं सेंट्रिपिटल फोर्स के सॉरी सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन के बारे में। पहले सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन क्या होता है, क्यों प्रोड्यूस होता है, इसके बारे में बात करते हैं, फिर हम चलेंगे अपने सेंट्रिपिटल फोर्स के बारे में जानेंगे। देखो सेंट्रिपिटल फोर्स कहाँ से क्या है चीज़ जानना पड़ेगा हमें, बट उससे पहले अपन एक जान लेते हैं थोड़ा सा सर्कुलर मोशन के बारे में। देखिए क्योंकि सर्कुलर मोशन में ही ये चीज़ लगती है, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन क्रिएट होता है, ठीक है। चलिए बताता हूँ, देखिए क्या होता है। मान लेते हैं एक सर्कल है, इसकी रेडियस है, इसकी रेडियस कंसिडर कर ली स्मॉल are. अब किसी स्पेसिफिक टाइम की बात करते हैं, ठीक है, एक पर्टिकुलर इंस्टेंट की बात कर रहे हैं। At any instant, at any instant consider that the velocity of this particle be small v, ठीक है। मान लिया क्या कि किसी टाइम पर, किसी इंस्टेंट पर जो इस पार्टिकल की वेलोसिटी है वो है v, और इसका रेडियस जो है, रेडियस ऑफ जायरेशन कह दो, ठीक है, वो क्या है, स्मॉल r है। अब पार्टिकल जब वो इस सर्कुलर पाथ पर मूव करता है, अगर ये v क्या है, कांस्टेंट है, सुनना ध्यान से, v अगर कांस्टेंट है, मैं वेलोसिटी की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं स्पीड की बात कर रहा हूँ। किसकी बात कर रहा हूँ, स्पीड की बात कर रहा हूँ। अगर स्पीड कांस्टेंट है तो ऐसे केस में इस मोशन को हम कहते हैं सर्कुलर मोशन। क्या बोलते हैं, सॉरी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। यहाँ v मत लिखो आप, ये वाला हटा दो, है ना, v से कंफ्यूजन हो सकता है, आपको लगेगा वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है। वापस बोल रहा हूँ, सुनना ध्यान से, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रहती है। सर्कुलर मोशन चाहे किसी भी टाइप का हो, उसमें वेलोसिटी आपकी कांस्टेंट रह ही नहीं सकती, कांस्टेंट नहीं होती है। क्यों, क्यों नहीं होती है भाई velocity constant? Because velocity is a vector quantity, क्योंकि वेग जो है वो एक सदिश राशि है और इस वजह से वो क्या ना कि कांस्टेंट नहीं रहती है। So velocity is a vector quantity and that's since the direction of of the direction of the motion of the particle changes at every point during the circular motion, and that's why the velocity doesn't remain constant during the circular motion. Clear हो गया ना? क्योंकि वेलोसिटी जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है, तो डायरेक्शन बताना पड़ेगा। अब जैसे जैसे ऑब्जेक्ट अपनी जगह बदलेगा सर्कुलर मोशन में, पोजीशन चेंज हो रही है, साथ में डायरेक्शन भी चेंज हो रही है, इस वजह से क्या होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रह जाती है। इवन ऐसा हो सकता है कि स्पीड कांस्टेंट रह जाए, स्पीड नहीं बदल रही होगी, ठीक है, स्पीड तो क्या है वो तो कांस्टेंट है, लेकिन क्या बदल रहा है, बदल क्या रहा है, वेलोसिटी बदल रहा है। हर पॉइंट पर वेलोसिटी चेंज हो जा रहा है, हर पॉइंट पर, ठीक है। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि अब यहां पर एक एक्सेलरेशन क्रिएट हो रहा है। क्यों? हमने पढ़ा था एक्सेलरेशन क्या होता है। Acceleration is the rate of change in velocity. तो as you can see here, the velocity is change, uh, velocity uh, velocity is changing at every point continuously, and that's why there must be an acceleration. Clear? तो वही एक्सेलरेशन जो है यहां पर जाना जाएगा सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन के नाम से। सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन क्या होता है समझ में आया ना, कि यहां पर देखो वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रह रही है सर्कुलर मोशन में, इसलिए एक एक्सेलरेशन जनरेट होगा और उस एक्सेलरेशन का नाम क्या है, सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन। तो देखो यहां पे क्या लिखा है, the acceleration produced due to, due to change of direction during the circular motion is called centripetal acceleration. Clear हुआ? फिर आगे देखिए क्या लिखा है, centripetal acceleration is also called radial acceleration. क्या बोलते हैं, रेडियल एक्सेलरेशन। वाई इसका नाम ऐसा क्यों दिया गया? So radial acceleration means this acceleration acts towards the radially inward, इसलिए हम इसका नाम ऐसा दे रहे हैं। भाई ये जो एक्सेलरेशन है ये हमेशा रेडियस के अलोंग अंदर की तरफ काम करेगा, अंदर की तरफ एक्ट करेगा, ठीक है, बात समझ में आई। इसलिए इसका नाम क्या दिया गया है, इसलिए ये क्या है, सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन को हम कह रहे हैं रेडियल एक्सेलरेशन। तो चीज ध्यान रखने वाली चीज है, ठीक है। निकाल कैसे सकते हैं इस रेडियल एक्सेलरेशन की वैल्यू, तो उसके लिए एक फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है, and that formula is AC is equals to V square by R, और we can write here R omega square. क्या लिख सकते हैं, आर ओमेगा स्क्वायर। तो दोनों ही फॉर्मूले आपको याद रखना है, ये तो याद रखना ही है और ये भी याद रखना है। दोनों तरीके से हम फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर सकते हैं, सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन, ठीक है, जिसमें v जो है, v is the linear velocity. I am saying here linear velocity. Linear velocity मतलब जो इस तरफ वेलोसिटी है, और ओमेगा को कहते हैं हम एंगुलर वेलोसिटी।
V क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? लीनियर वेलोसिटी। ओमेगा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एंगुलर वेलोसिटी, यानी कि कितना एंगल में चेंज आ रहा है। ठीक है, क्लियर हुई बात? तो फॉर्मूला याद रखना है आपको। हमेशा डायरेक्शन कहां पर होती है इसकी? Towards the centre of the circle. कहां पर होती है? Towards the centre of the circle. Clear हो गई बात? चलिए अब मान लो अगर इसमें, इसी में एक चीज और जान लेते हैं। अगर ऐसा हो रहा होता, सपोज करो कि ये जो एक्सेलरेशन है इसकी डायरेक्शन बार बार चेंज, सॉरी ये जो एक्सेलरेशन है ये कौन सा एक्सेलरेशन था? Centripetal acceleration. अब मैं ये कह रहा हूं कि इसमें स्पीड कांस्टेंट थी। अब सपोज करो कि स्पीड कांस्टेंट नहीं रहे तो क्या होगा? अगर स्पीड कांस्टेंट नहीं होगी तो अब वेलोसिटी में चेंज तो आ रहा है, लेकिन स्पीड कांस्टेंट नहीं, स्पीड कांस्टेंट नहीं रहने की वजह से इस लीनियर वेलोसिटी में भी हम चेंज देखेंगे ना कि अगर एक पर्टिकुलर टाइम पे देखें ना तो होगा क्या कि यहां पर एक एक्सेलरेशन वर्क करना शुरू कर देगा। किस डायरेक्शन में? टेंजेंट के अलोंग। देखो जैसे पार्टिकल यहां है, है ना, तो जिस अभी वेलोसिटी की डायरेक्शन की डायरेक्शन इस, इस तरफ है इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर, जब यहां आएगा तो वेलोसिटी की डायरेक्शन इधर हो जाएगी, ऐसे यहां पर आएगा तो वेलोसिटी की डायरेक्शन इधर हो जाएगी। तो जैसे जैसे पार्टिकल अपनी पोजीशन चेंज करेगा वैसे वैसे वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज होगी। अब मान लो ऐसा हो कि इस वेलोसिटी की डायरेक्शन के के अलोंग, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसी डायरेक्शन में, हो सकता है इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगे, बट इस यहां पर अगर एक अपन, अपन एक टेंजेंट ड्रॉ कर दें तो उस टेंजेंट के अलोंग लग रहा है अगर एक्सेलरेशन, तो उसको हम कहते हैं टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। क्या कहते हैं? Tangential acceleration. ऐसा कब होता है? जब नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होता है। ये कौन सा अभी मोशन पढ़ रहे हैं हम? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, जिसमें स्पीड कांस्टेंट थी, स्पीड वेलोसिटी नहीं, क्या कांस्टेंट थी? स्पीड कांस्टेंट थी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में। लेकिन जब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन नहीं रहेगा, यानी कि नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होगा, तो ध्यान रखना उसमें स्पीड भी कांस्टेंट नहीं रह जाएगी, मतलब ना तो स्पीड कांस्टेंट रहेगी और ना वेलोसिटी। क्लियर है? तो ऐसे मोशन को हम कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। क्या बोलेंगे? Non uniform circular motion. क्यों? अब क्योंकि आर्मी में इतना पूछा नहीं जाएगा डिटेल में, तो बस अपने को ऊपर ऊपर का एक नॉलेज होना चाहिए कि नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है। नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में स्पीड और वेलोसिटी दोनों ही कांस्टेंट नहीं होते, जबकि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में क्या होता है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में स्पीड कांस्टेंट होता है लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होती है। ठीक है, सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आपको याद आना होना चाहिए। सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला जो है वो होता है वी स्क्वायर अपॉन आर या आर ओमेगा स्क्वायर, और वी क्या होता है कि लीनियर वेलोसिटी, ओमेगा क्या है एंगुलर वेलोसिटी, ये आपको याद होना चाहिए। आर क्या है? आर है radius of, radius of revolution कह दो, ठीक है, क्योंकि चक्कर लगाने वाले पथ की त्रिज्या है ये। चलिए अब बात कर लेते हैं अपन इनर्शिया की। इनर्शिया जिसको हम कहते हैं जड़त्व, हिंदी में क्या कहते हैं? जड़त्व। और इनर्शिया या जड़त्व होता क्या है, देखिए बता देता हूं। तो इनर्शिया को हम कह सकते हैं कि it is the inherent property of all the bodies by virtue of which they cannot change their state of rest or uniform motion along a straight line by their own is called inertia. यानी कि ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसके वजह से कोई भी बॉडी अपने आप अपनी स्टेट में चेंज नहीं कर सकता, यानी स्टेट ऑफ रेस्ट या फिर स्टेट ऑफ मोशन की हम बात कर रहे हैं, यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब यहां पर है कि अगर, अगर एक सीधी लाइन में अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है और मैं ये कहूं कि, अ, उसकी स्पीड नहीं बदल रही है तो उसकी वेलोसिटी भी तो नहीं बदल रही है ना। क्यों? क्योंकि अगर अपन एक सीधी लाइन में चलने लगे, सपोज करो सीधी लाइन में चल रहे हैं, तो क्या हर पॉइंट पर डायरेक्शन चेंज होगी? क्या नहीं चेंज होगी। तो डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही है, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा है, सो what does it mean कि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रहा है। Velocity is a vector quantity. Clear हो गई ना बात? तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन अगर हम बात, सॉरी यूनिफॉर्म की मोशन की बात करें, सिर्फ यूनिफॉर्म, सर्कुलर नहीं, सिर्फ यूनिफॉर्म मोशन की अगर हम बात करें अलोंग अ स्ट्रेट लाइन, तो उस केस में हम ये कह सकते हैं कि वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट रहती है, स्पीड भी कांस्टेंट है और वेलोसिटी भी कांस्टेंट है। Why? Because angle doesn't change here. ठीक है, एंगल चेंज नहीं हो रहा है, इस वजह से हम कह सकते हैं कि स्पीड या वेलोसिटी जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। बात समझ में आई? ठीक है, तो अब इनर्शिया की जो प्रॉपर्टी है कहाँ काम आती है, ठीक है, I think I आपको ये सभी को पता होगा कि इनर्शिया क्या होता है, आप समझ में भी आ चुका होगा। इनर्शिया मतलब एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी वजह से वो अपने स्टेट ऑफ रेस्ट या स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन में अगर चेंज आए तो उसको अपोज करती है, रोकती है, चेंज आने नहीं देना चाहती है। कोई ऑब्जेक्ट अपने आप चलना फिरना थोड़ी ना शुरू कर देगा। ठीक है, बात समझ में आई, क्लियर है? चलें आगे, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन की बात कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जिसको हम कहते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया, क्या कहते हैं? Law of inertia. अब लॉ ऑफ इनर्शिया क्या होता है, जिसको हम कहते हैं जड़त्व का नियम। तो a body continues to be its state of rest और uniform motion unless compelled by some external force. ठीक है, यानी ये फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है कि कोई भी बॉडी जो है वो तब तक अपने स्टेट ऑफ रेस्ट को या फिर अपने स्टेट ऑफ मोशन को कंटिन्यू करती है जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स नहीं लगता है। अब अनबैलेंस फोर्स क्या होता है, देखिए बैलेंस फोर्सेस की अगर हम बात करें तो उसका रिजल्टेंट जीरो होता है। बैलेंस फोर्सेस का क्या होता है, रिजल्टेंट जीरो। यानी कि अगर एक बॉडी है और उस बॉडी पर हम क्या कर रहे हैं, बहुत सारे फोर्सेस लगा रहे हैं। सपोज करो एक फोर्स यहाँ लग रहा है, एक यहाँ लग रहा है, एक यहाँ लग रहा है, एक यहाँ लग रहा है, ऐसे बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हैं। ठीक है, तो अगर इसके, इसका नेट फोर्स, इन सब का रिजल्टेंट फोर्स जीरो आ जाए तो उसको हम कहते हैं बैलेंस फोर्स। क्या बोलते हैं? Balance forces, balanced forces.
लेकिन अगर मान लो उसका रिजल्टेंट जीरो नहीं आए तब तो फिर अनबैलेंस फोर्स है, और अनबैलेंस फोर्स है अगर तो वो कॉज बनता है किसका, चेंज का। चेंज किसमें, वेलोसिटी में या उसके रेस्ट में चेंज का। भाई देखो अगर मान लो कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है सपोज करो, ठीक है, किसमें है, रेस्ट में है, और अगर उसके ऊपर कोई अनबैलेंस फोर्स लगेगा तो वो किसमें आ जाएगा, मोशन में आ जाएगा, क्योंकि उसका उसके ऊपर एक एक्सेलरेशन लगना शुरू हो चुका है। और एक्सेलरेशन का काम ही होता है वेलोसिटी को चेंज करना। तो हम ये कह सकते हैं ना, जब रेस्ट में बॉडी है तो इसकी वेलोसिटी जीरो है, तो जीरो से कुछ और कर देगा, यानी कि जीरो से बढ़ा देगा या कम कर देगा। तो जीरो से कम करेगा मतलब अपोजिट डायरेक्शन में चलाने लगेगा, या उसको पॉजिटिव, मतलब एक बार या तो कहते हो पॉजिटिव डायरेक्शन में चलेगा या फिर नेगेटिव डायरेक्शन में चलेगा, यानी बॉडी रेस्ट में नहीं रहेगा। तो जब भी फोर्स लगेगा तो ये होगा कि बॉडी जो है वो अपना स्टेट बदल देगी, ठीक है। स्टेट बदलने का मतलब यहाँ पर है मोशन, अगर रेस्ट में है तो मोशन में आ जाएगी, और मोशन में है तो हो सकता है कि उस वो रेस्ट मोशन से रेस्ट में आ जाए, लेकिन ये भी हो सकता है कि उसका मोशन जो है, उसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो जाए। दो कंडीशन बनते हैं भाई, है ना। पहला कंडीशन बनता है कि या तो वेलोसिटी बढ़ जाएगी या वेलोसिटी कम हो जाएगी। जब वेलोसिटी कम होगी तभी तो कोई ऑब्जेक्ट रुक सकता है, है ना। तो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जो है ये लॉ ऑफ इनर्शिया से ही आया है, ठीक है। लॉ ऑफ इनर्शिया, इसको हम गैलीलियोज लॉ भी कहते हैं। क्या कहते हैं, गैलीलियोज लॉ, गैलीलियोज लॉ, ठीक है। अब इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, देखें एग्जाम्पल क्या कह रहा है, देखें। When car start suddenly passengers move backwards. जब कोई कार अचानक स्टार्ट होती है, अचानक स्टार्ट हो रही है, पैसेंजर्स मूव बैकवर्ड्स, पैसेंजर को पीछे की ओर जर्क महसूस होता है, धक्का लगता है। तो सवाल उठा वो पीछे की ओर क्यों हट रहे हैं, तो यहां पर इसका रीजन इनर्शिया ही है। अब इनर्शिया तीन तरह का होता है, पहला होता है इनर्शिया ऑफ रेस्ट, दूसरा होता है इनर्शिया ऑफ मोशन और तीसरा होता है inertia of direction. Inertia of rest क्या कहता है कि अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा अंटिल उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स वर्क ना करे, ठीक है। दूसरा क्या कहता है कि जो इनर्शिया ऑफ मोशन है कि अगर ऑब्जेक्ट जिस स्पीड के साथ, जिस वेलोसिटी के साथ, जिस डायरेक्शन में चल रहा है, वो ना तो स्पीड बदलेगी, ना वेलोसिटी बदलेगी, ना डायरेक्शन बदलेगा। तो ये जो बाकी के दो है ना, मतलब स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन, उसका मतलब यही है। और इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का मतलब, इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का मतलब क्या होता है कि डायरेक्शन चेंज होगी नहीं, जो जिस डायरेक्शन में चल रहा है उसी डायरेक्शन को वो कंटिन्यू करेगा, ठीक है। तो अब ये जो पहला जो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया, when car start suddenly passengers move backward, तो इसका क्या मतलब हुआ, देखो ऐसा क्यों हो रहा है। तो देखो अगर मान लो कार के अंदर या बस के अंदर हम खड़े हैं या बैठे हैं, तो क्या हो रहा है, कि जो अपना लोअर बॉडी है ना और अपर बॉडी, ये दोनों अभी मोशन में है। क्यों? क्योंकि बस या कार जो भी है वो मूव कर रही है, तो अब होल बॉडी जो है वो मोशन में है। बट अगर वो सडनली, अच्छा सॉरी, ये एक मिनट एक मिनट, ये लिखा हुआ है कार स्टार्ट सडनली, तो मतलब अभी पहले हम रेस्ट में अपन मान रहे हैं, ठीक है, मोशन में नहीं मान रहे हैं, तो इसको क्लियर कर लेते हैं। देखिए अगर मान लो कि मैं कार के अंदर क्या कहूँ बैठा हुआ हूँ और कार अचानक स्टार्ट होती है, तो शुरुआत में मैं क्या था, मैं रेस्ट में था, तो पूरी बॉडी, होल बॉडी जो था वो किसमें था, रेस्ट में था, ठीक है। लेकिन जैसे ही कार अचानक स्टार्ट हुई तो क्या होगा, जो अपना लोअर बॉडी है ना वो किसके कांटेक्ट में है, अपने कार के कांटेक्ट में है। तो होगा क्या कि लोअर बॉडी तुरंत ही क्या हो जाएगी, किसमें आ जाएगी, मोशन में आ जाएगी। लेकिन अपर बॉडी, अपर बॉडी अभी भी चाहेगी कि वो रेस्ट में रहे। तो होगा क्या, अब ये खुद सोचो कि लोअर बॉडी तो रेस्ट मोशन में आना चाहती है और अपर बॉडी रेस्ट में ही रहना चाहती है, ये अपने जगह से नहीं हिल रही, ये हिल रही है ऐसे, तो हमें पीछे की ओर धक्का लगेगा। और क्या होगा, पीछे की ओर धक्का लगने से क्या हम पीछे की ओर झुकेंगे? बात समझ में आई? तो यहां पर एक स्यूडो फोर्स भी एक्ट करने लगता है, pseudo force, pseudo pseudo force ये जनरेट होता ही किसकी वजह से है, इनर्शिया की वजह से। अगर इनर्शिया की प्रॉपर्टी नहीं होती बॉडी में ना, तो स्यूडो फोर्स भी जनरेट नहीं होता। और ये स्यूडो फोर्स हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है जिस तरफ ऑब्जेक्ट मोशन करता है। जैसे अगर मान लो मैं अगर आगे की तरफ ऐसे मान लो कोई चीज़ ऐसे मान लेते हैं एक थर्माकोल की शीट है, मैं इसको लेकर के ऐसे भाग रहा हूँ, तो मुझे महसूस होगा कि यहाँ से एक प्रेशर या एक रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा हो रहा है स्यूडो फोर्स की वजह से, ठीक है। कि सर ये इसमें हवा का प्रेशर लग रहा है, हाँ हवा भी एक तरह का रेजिस्टेंस क्रिएट कर रही है, वो भी रेजिस्टिव फोर्स क्रिएट कर रहा है, बट स्यूडो फोर्स का कोई एजेंट नहीं होता है, वो अपने आप लगता है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इनर्शियल फ्रेम की वजह से होता है, ठीक है। अब इनर्शियल फ्रेम क्या होता है इतना डिटेल में आपको कोई पूछेगा नहीं, तो ना हमें जानना भी नहीं है। बस अपने को ये याद रखना है कि जो इस केस में जब कार में ट्रैवल कर रहे थे ना और फिर हमें पीछे की ओर झटका लगा, तो उस उस केस में जो बॉडी पे फोर्स लग रहा है वो कौन सा फोर्स है, वो स्यूडो फोर्स है, ठीक है। आगे देखें, when car applies a sudden brake passengers get pushed forward. जब मान लो कार चल रही है, अब यहां पर देखो इस केस में क्या हो रहा है, होल बॉडी जो है वो इनिशियली क्या थी, मोशन में थी, और जैसे ही कार स्टॉप हुई सडनली तो क्या होगा, लोअर बॉडी इमीडिएटली किस में आ जाएगा, रेस्ट में आ जाएगा, लेकिन अपर बॉडी अभी भी मोशन में बना रहना चाहेगा। तो क्या होगा, आगे की ओर उसको धक्का लगेगा। ये सोचो ना, जैसे चल रही थी और अचानक ये ये तो रुक गई, लेकिन ये अभी भी चलना चाहती है, तो हम आगे की ओर ही झुकेंगे। बात समझ में आई, क्लियर है?
चलिए आगे बढ़ते हैं। डिफरेंट एग्जाम्पल्स ऑफ इनर्शिया, इसमें आप और देखें, when a tree is shaken vigorously its fruits and leaves fall down. जब हम किसी पेड़ को बहुत जोरों से हिलाते हैं तो क्या होता है, उसके जो उस पर लगे हुए फल हैं या जो उसकी पत्तियां हैं वो गिर जाती हैं नीचे की तरफ। क्यों ऐसा होता है? बिकॉज इस केस में ब्रांच जो है वो सडन मोशन में आ गया और जो फ्रूट है वो रेस्ट में रहना चाहता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो टूट जाता है and the fruit falls down. Clear? When a car or bus takes a sharp turn, we tend to fall sideways. जब कभी कार या बस जो है एक शार्प टर्न लेती है तो हमें बाहर की तरफ एक धक्का महसूस होता है। ये भी एक स्यूडो फोर्स ही है, लेकिन इस बार इसको नाम दिया गया है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो जब भी सर्कुलर आर्क पर कोई ऑब्जेक्ट टर्न लेता है, ठीक है, ऐसे टर्न ले, तो ऐसे केस में सेंट्रीपेटल फोर्स तो लगता ही है बॉडी पे, लेकिन एक बाहर सेंट्रीपेटल फोर्स तो कहाँ लगता है, सेंटर की तरफ, टुवर्ड्स द सेंटर। लेकिन जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है ये एक्ट करता है कहाँ पर, रेडियली आउटवर्ड। देखो वापस बोल रहा हूं, सुनना ध्यान से, ये आपका है सेंट्रीपेटल, सेंट्रीपेटल फोर्स, लेकिन ये जो है ये है सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो जब भी कोई बॉडी किसी भी सर्कुलर आर्क पर टर्न लेती है ऐसे, मतलब जैसे आप चलते चलते अचानक साइकिल को मोड़ लिया या स्कूटी को मोड़ लिया, है ना, या कार को मोड़ लिया, तो क्या होगा, एक बाहर की तरफ हमें ऐसे एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्सपीरियंस होगा। इसीलिए लिखा हुआ है यहाँ पे, when a car or bus takes a sharp turn we tend to fall sideways, this happens because of the inertia of direction. ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है? इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन की वजह से, क्योंकि मान लो कि अगर बॉडी यहाँ पर थी, इस पॉइंट पर थी सब शुरुआत में, तो वो उसके वेलोसिटी की डायरेक्शन इधर थी, अब वो चाहती है कि वो इधर ही बनी रहे, क्या इधर ही बनी रहे, लेकिन बस तो अचानक ऐसे मुड़ गई यूं, तो जैसे ही बस अचानक ऐसे मुड़ी तो क्या हुआ कि हमें एक इस तरफ झटका लगा, इस तरफ बाहर की तरफ ऐसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है, बात समझ में आई? इसीलिए हमें ऐसा लगता है ना, जब भी अचानक जब हम टर्न लेते हैं तो हमें बाहर की तरफ एक झटका लगता है, ठीक है, धक्का लगता है। क्लियर हो गई चीज? चलिए आगे जानते हैं। When hanging carpet is beaten with a stick, dust falls off, dust fall off. जब किसी लटके हुए कालीन को या कारपेट को हम जब डंडे से पीटते हैं तो क्या होता है कि जो भी डस्ट है उसके अंदर वो सारी की सारी बाहर आ जाती है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि डस्ट पार्टिकल्स Dust particles want to remain in their state of rest, but ये जो अपना है ना कारपेट, ये कारपेट आ चुका है मोशन में। डस्ट पार्टिकल्स तो अभी भी क्या चाहते हैं कि वो रेस्ट में रहे, बट कारपेट मोशन में आ गया है। इस वजह से क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स उसमें से बाहर आ जाते हैं और नीचे गिर जाते हैं। ठीक है, तो ये सब एग्जाम्पल थे। अब बात करते हैं सेकेंड लॉ ऑफ मोशन की। अभी तक जो हमने सारे एग्जाम्पल्स देखे, ये सारे के सारे बेस्ड थे किस पर, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन यानी कि लॉ ऑफ इनर्शिया पे बेस्ड थे। अब जो हम पढ़ने वाले हैं ये है second law of motion. Second law of motion का जो स्टेटमेंट है बहुत सिंपल सा है। क्या कहता है कि the rate of change of linear momentum of a body is directly proportional to the applied force. इसको अगर मैथमेटिकली लिखें तो कुछ ऐसा लिख सकते हैं, F directly proportional to dp by dt, where dp by dt shows the change, the rate of change of linear momentum. This shows that the rate of change, the rate of change, the rate of change of linear momentum. Linear momentum में जो चेंज हो रहा है ना उसको बता रहा है dp by dt। ठीक है, इसमें p क्या है, p को हम कहते हैं mv। ठीक है, और F क्या है यहाँ पर, अप्लाइड फोर्स है। तो अगर हम किसी बॉडी पर फोर्स अप्लाई करेंगे तो उसके मोमेंटम में कुछ ना कुछ चेंज आएगा। या यूं कह दो कि अगर बॉडी, किसी बॉडी के मोमेंटम में अगर कुछ चेंज आता है तो उसकी वजह से फोर्स वहां पर लगना शुरू होगा। ठीक है, अब जनरली केसेस में हम देखते हैं कि मास जो है वो कांस्टेंट रहता है, मास नहीं चेंज होता, तो इसलिए P की जगह लिख सकता हूँ mv। तो F, या फिर देखो प्रोपोर्शनल का सिंबल हटाएंगे तो क्या लगाएंगे, कॉन्स्ट, इक्वल टू, और इक्वल टू लगाएंगे तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आएगा, यहाँ पे कांस्टेंट मैं मान लेता हूँ वन है। ठीक है, तो one into something the same thing, इसलिए लिख सकते हैं F equals to D P by D T, और P की जगह मैं क्या लिख देता हूँ, P की जगह मैं लिख देता हूँ एम बी। क्या लिख देता हूँ, एम बी। एम बाहर आ जाएगा तो आ जाएगा D V by D T, और यहीं से ये D V by D T को ही हम लिखते हैं एक्सेलरेशन, तो यहीं से एक फॉर्मूला आया एम ए। तो आपको बस ये याद रखना है डायरेक्ट, एक तो ये चीज़ याद रखनी है और दूसरी ये चीज़ याद रखनी है, बाकी याद नहीं रखना है। ठीक है, फोर्स जो है उसका फॉर्मूला होता है mass into acceleration, force is equals to mass into acceleration, और फोर्स किसके इक्वल हो सकता है, डीपी बाई डी टी के, यानी कि rate of change of linear momentum के बराबर भी होता है। अगर इसको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है ना डीपी बाई डी टी क्या लिखा है, तो आप ऐसे समझो, ये देखो आ इसको ऐसे लिख सकते हैं, F equals to delta P by delta T लिख सकते हैं।
ठीक है, डेल्टा पी शो कर रहा है क्या, चेंज इन मोमेंटम, और डेल्टा टी है टाइम टेकन। क्लियर? चलिए इसको समझते हैं कि भाई आखिर इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं। देखिए while catching a ball example है इसका, इसमें भी सेकंड लॉ ऑफ मोशन लगता है। कैसे लगता है समझाता हूँ। देखो जब कभी हम बॉल को कैच करते हैं तो कैसे करते हैं, अपने हाथों को पीछे की ओर खींचते हैं, ठीक है। तो ये पीछे की ओर क्यों खींच रहे हैं, कोई रीजन है? हाँ बिल्कुल एक रीजन है। देखिए जैसे अभी मैंने आपको बताया एफ क्या होता है, एफ होता है delta P by delta T. अब आप ये सोचिए कि अगर चेंज इन मोमेंटम तो ज़्यादा हो और टाइम टेकन कम हो तब क्या होगा, फोर्स के साथ क्या होगा, तो फोर्स बढ़ जाएगा। मैं क्या कह रहा हूं वापस सुनना, पी का मतलब, पी क्या होता है, एम वी, यानी मास इनटू वेलोसिटी, ठीक है। अब मान लो कोई बॉल है, ठीक है, और उस बॉल का वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, बॉल का वेलोसिटी, बॉल का जो वेलोसिटी है वो क्या है, बॉल का वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है। अब जैसे ही आपने उसको कैच किया तो क्या हुआ, वेलोसिटी जीरो हो गया। पकड़ लोगे ना तो उसका लास्ट वेलोसिटी क्या हो गया, फाइनल वेलोसिटी क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि चेंज बहुत बड़ा हुआ, और वो किसके बराबर हुआ, एम वी के बराबर हुआ। ऐसा क्यों, क्योंकि इनिशियली ये था एम वी और अब एम इंटू जीरो, क्योंकि बॉल रुक गई है, तो आंसर क्या आया डेल्टा पी का, डेल्टा पी का तो आंसर किससे आ जाएगा, एम वी से आ जाएगा ना, यानी कि जो मास है और जो इनिशियल स्पीड है दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको चेंज इन मोमेंटम मिल जाएगा, इसी से मिल जा रहा है, ठीक है। अब लेकिन टाइम उसके अंदर बहुत कम लगा, क्योंकि आपने जैसे ही उसको कैच किया उसकी वेलोसिटी कुछ सेकंडों में ही, या सेकंड का कुछ माइनर पार्ट ही था, फ्रैक्शनल पार्ट था, और वो रेस्ट में आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि इस चेंज में टाइम बहुत कम लगा। लेकिन अगर हम ऐसा करें कि अपने हाथ को पीछे की तरफ खींचे तो सडन जीरो नहीं होगा, ठीक है ना, यानी कि चेंज तो उतना का उतना होगा डेल्टा पी, लेकिन टाइम में चेंज उतना नहीं होगा, टाइम ज्यादा लगेगा। मतलब किसी एक पर्टिकुलर वेलोसिटी से, जैसे मान लो 80 की स्पीड से बॉल आ रही थी तो 80 से तुरंत जीरो नहीं होगी, 80 से जीरो होने में कुछ टाइम लग रहा है। तो ये जैसे जैसे बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा ना, फोर्स क्या हो जाएगा भाई, टाइम बढ़ेगा फोर्स कम हो जाएगा। तो as the time increases the force decreases, ठीक है। तो हम चाहते हैं ना कि आप बॉल से हमारे हाथों में चोट कम लगे, so that's why we pushed our hands in backward direction. Clear? इसीलिए हम अपने हाथों को पीछे की ओर खींचते हैं, ठीक है। फिर है स्प्रिंग्स इन कार्स, कार के अंदर जो स्प्रिंग लगाए हुए होते हैं ना, शॉक एब्जॉर्बर्स, ये भी ऐसे इसी चीज़ को फॉलो करते हैं। कैसे कि भाई देखो, जब स्प्रिंग जो, अगर मान लो किसी गड्ढे वगैरह में या जाएगी, ये अगर ये चक्का जाएगा तो क्या होगा, उसकी वजह से ये जो बॉडी है पूरी की पूरी वो नीचे की तरफ आएगी, लेकिन स्प्रिंग की वजह से ये होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो इसकी वजह से जो है rate of rate of change in momentum जो है वो स्लो हो जाता है। Rate of change in momentum अगर कम होता है तो फोर्स भी, अप्लाइड फोर्स भी कम हो जाता है। इस वजह से गाड़ी के अंदर अगर हम बैठे हुए रहते हैं तो हमारे बॉडी पे ज़्यादा फोर्स नहीं लगता है और हम कंफर्टेबली ड्राइव कर पाते हैं। वाइल जंपिंग, जब हम जंप करते हैं ना तो आप देख लेना कभी भी कभी किसी ऊंचाई से आप कूदोगे ना तो आपके घुटने ज़रूर मुड़ेंगे, थोड़े से बेंड हो जाते हैं। ये घुटने मुड़ क्यों रहे हैं, क्या रीज़न है, आपका ये जो नी है ये बेंड क्यों हो रहा है? तो नी बेंड होने के पीछे रीज़न है, अब क्योंकि आप जैसे ही आप हाइट से कूद रहे हो, जंप कर रहे हो, तो as you falls gradually in downward direction your velocity increases. ठीक है, जैसे जैसे आप नीचे आओगे वैसे वैसे वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। अब ये सोचो जैसे जमीन से टकराएंगे तो सडन जीरो हो जाएगा, तो सडन जीरो होगा तो change in the rate of change of momentum जो है वो बहुत ज्यादा होगा, तो फोर्स बहुत ज्यादा लगेगा। लेकिन इसी चीज को रोकने के लिए हम क्या करते हैं कि जब जंप करते हैं तो अपने घुटनों को थोड़ा सा मोड़ देते हैं, फिर ऐसे ऊपर होते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारा बॉडी का जो मोमेंटम है वो तुरंत जीरो नहीं हो रहा है, कुछ टाइम ज्यादा लग रहा है। तो जैसे टाइम ज्यादा लगता है फोर्स कम हो जाता है। क्लियर हुई बात? इसीलिए ये सब सेकंड लॉ ऑफ मोशन के एग्जाम्पल है। ठीक है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन जो है वो इसी केस में फॉलो हो रहा है। और भी देखो अगर एग्जाम्पल दूं आपको तो क्योंकि फोर्स का फॉर्मूला एक मैंने आपको बताया था एम ए भी होता है, तो आपने देखा होगा जितनी भी जो रेसिंग कार्स होती हैं ना, जैसे formula one car, formula one car बहुत छोटा मॉडल होता है ना, बहुत छोटा सा होता है, लेकिन गाड़ी बहुत फास्ट चलती है। ठीक है, तो बहुत फास्ट चलने के पीछे रीजन क्या है, देखिए सीधी सी बात है यार, आप ये देखो अगर अगर जो इंजन जो है, गाड़ी का इंजन जो है वो जो फोर्स जनरेट कर सकता है उसकी वैल्यू तो फिक्स होगी ना, लेकिन अगर मैं उसके मास को डिक्रीज कर दूं तो इंजन के ऊपर क्या लगा रहता है, इंजन के भाई गाड़ी के अंदर इंजन तो होता नहीं है, उसके अलावा भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन तो उसकी वजह से मास भी बढ़ता है। अब मास जैसे जैसे बढ़ेगा एक्सेलरेशन क्या होता जाएगा, कम। बताता हूं क्यों, क्योंकि देखो एफ अपॉन एम लिखेंगे तब आएगा ए, तो एक्सेलरेशन यानी कि change in velocity, change in velocity वो डिपेंड करे इस पर, किस पर, मास पर, क्योंकि इंजन जो फोर्स जनरेट कर रहा है वो तो कांस्टेंट है, लेकिन अब डिपेंडेंसी किस पर हो गई है, पूरी की पूरी मास पर। मास अगर कम रहेगा तो एक्सेलरेशन ज्यादा, लेकिन मास ज्यादा रहेगा तो एक्सेलरेशन कम। इसीलिए फार्मूला वन जो कार्स होती हैं उन सब का डिजाइनिंग इस तरीके से किया जाता है कि उसका मास डिक्रीज हो जाए। क्यों? मास डिक्रीज होने की वजह से क्या होगा कि उसका एक्सेलरेशन बढ़ जाएगा। तो इसीलिए एक्सेलरेशन बढ़ने की वजह से क्या होगा कि गाड़ी बहुत तेजी से रफ्तार पकड़ेगी, ठीक है, तो उसका पिकअप टाइम बहुत अच्छा होगा, ठीक है। इसलिए क्या किया जाता है कि ये सारी गाड़ियां जो है वेट में हल्की बनाई जाती है। ऐसी देखा होगा जो हम रेस साइकिल में भी तो है ना ऐसे रेस लगाते हैं, तो उस वाले केस में भी जो साइकिल है ना वो उनका वजन बहुत कम होता है और इसीलिए वो स्पेशली डिज़ाइन की जाती है कार्बन फाइबर से। Carbon fibre is a material which is around six times stronger than steel but lighter than aluminium. देख लो अब हिसाब लगा लो भाई, एल्यूमिनियम से भी हल्का है कार्बन फाइबर, लेकिन स्टील से भी छह गुना ज्यादा मजबूत होता है कार्बन फाइबर। तो इसीलिए कि भाई मास को डिक्रीज करेंगे, एक्सेलरेशन बढ़ेगा, स्पीड तेज बनेगी और हम अपने विनिंग के चांसेस बढ़ेंगे। तो इसीलिए जो साइकिल डिजाइन की जाती है वो ऐसी ही होती है। बात समझ में आई? चलें आगे। अब है third law of motion. Third law of motion जिसको हम कहते हैं लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन। क्या कहते हैं? लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन, यानी क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। ठीक है, तो ये क्या बताता है, देखिए, when two bodies interact they apply forces to one another that are equal in magnitude and opposite in direction. ठीक है, जब कोई दो बॉडी एक दूसरे पर एक दूसरे से इंटरेक्शन करती है तो वो क्या करती है कि एक दूसरे पर फोर्स लगाती है इक्वल मैग्नीट्यूड का बट अपोजिट डायरेक्शन में। तो इसके एग्जाम्पल बहुत सारे हैं एक्शन रिएक्शन के। जैसे अगर आप देखो स्विमिंग और रोइंग और bot a boat, sorry swimming और रोइंग अ बोट, किसी नाव को चलाने में या तैरने में हम एक्शन रिएक्शन रूल को अप्लाई करते हैं। कैसे? हम देखो, ये देखो यहाँ पे ये स्विमर है ना, ये अपने इस हाथ से पानी को पीछे धकेल रहा है, तो ये एक्शन फोर्स लगा रहा है। तो पानी क्या कर रहा है, एक रिएक्शन फोर्स लगा रहा है बॉडी पर, और ये स्विमर जो है वो आगे की तरफ बढ़ रहा है। क्लियर हुई बात? आगे देखो, static friction while pushing an object. ठीक है, जब हम किसी बॉडी को धक्का मारते हैं ना तो उस पर जो स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स जनरेट होता है वो भी एक्शन रिएक्शन लॉ से ही जनरेट हो रहा है। ठीक है, और ये स्टैटिक फ्रिक्शन जो है उस बॉडी को रेस्ट में बनाए रखने की कोशिश करता है, तो हमें उसको ओवरकम करने के लिए एक, एक सर्टेन अमाउंट से ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, so that we can overcome that friction force, static friction force. ठीक है, अदरवाइज वो ऑब्जेक्ट हिलेगा भी नहीं। जैसे अगर कोई भारी बक्सा है, उसको एक बच्चा अगर मान लो आकर के धक्का देगा तो क्या होगा, बॉक्स नहीं खिसकेगा। तो क्या वो फोर्स नहीं लगा रहा है? लगा रहा है, लेकिन हो क्या रहा है कि स्टैटिक फ्रिक्शन उसको बैलेंस कर ले रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, रिएक्शनल फोर्स लगा लगा करके। तो हमें अगर किसी बॉडी के रेस्ट मोशन मतलब स्टेट ऑफ मोशन या स्टेट ऑफ रेस्ट को चेंज करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक ऐसा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा जो रिएक्शनल फोर्स को ओवरकम कर सके। तो इसके लिए वो बच्चा अगर इतना तो जनरेट ही कर नहीं कर पा रहा है, क्योंकि बच्चा जितना फोर्स ज़्यादा लगा रहा है उतना ही क्या हो रहा है, स्टैटिक फ्रिक्शन अपोजिट डायरेक्शन में लग जा रहा है, और ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे रहे हैं। यहाँ पर स्टैटिक फ्रिक्शन क्या है, रिएक्शनल फोर्स है, तो वो बॉक्स अपनी जगह से हिल नहीं रहा है। लेकिन अगर एक वही कोई एक बड़ा लड़का उस बॉक्स को धक्का मारे तो क्या होगा, वो बॉक्स हिल जाएगा। इसके पीछे रीजन क्या है कि अभी क्या रिएक्शनल फोर्स नहीं लग रहा है, हाँ रिएक्शनल फोर्स अभी लग रहा है, लेकिन बट उतना नहीं लग रहा है जितना जितना कि अप्लाइड फोर्स है। तो अप्लाइड फोर्स ज्यादा होने की वजह से क्या होगा, बॉक्स मूव कर जाएगा। ठीक है, आगे देखिए वॉकिंग में, क्या वॉकिंग में भी लगता है? बिल्कुल, जैसे as we push the floor in backward direction with our foot, तो क्या होगा उस केस में भी एक uh, जो ग्राउंड है वो अपने को क्या करेगा, आगे की तरफ धक्का मारेगा। ठीक है, as we as we push the ground with our feet, the ground propels us forward. Clear? यानी कि जैसे ही हम अपने पांव से धक्का लगा रहे हैं ना ऐसे पीछे की तरफ, तो क्या हो रहा है, ये वापस अपने बॉडी पर एक आगे की डायरेक्शन फोर्स लगा रहा है जो हमें आगे की तरफ धकेल रहा है। हम्म, आगे देखें, the upward thrust of a rocket, the upward thrust of a rocket मतलब देखिए जब कभी क्या होता है कि हम एक फोर्स लगाते हैं ना, देखो सुनना वापस ध्यान से मैं क्या कह रहा हूँ कि जब रॉकेट को जब हम ऊपर की तरफ भेजते हैं ना, तो क्या होता है कि नीचे की तरफ क्या होता है, जितने भी गैस है, ठीक है, वो सब चीजें नीचे की तरफ आती हैं, तो बदले में रिएक्शनल फोर्स लगता है और रॉकेट ऊपर की तरफ जाता है। ठीक है, तो ये भी इसका एग्जाम्पल हुआ। While firing a bullet the gun recoils, ठीक है, जैसे हम बंदूक से गोली चलाते हैं ना, तो ये गोली आगे जाती है लेकिन एक एक जर्क लगता है पीछे की तरफ, ठीक है, इसको हम कहते हैं रिकॉइल्स, ठीक है, रिकॉइल ऑफ गन, ठीक है, यानी कि बंदूक का पीछे की ओर धक्का लगना, ठीक है। Moving back of a boat while jumping from it, जब कभी हम किसी नाव से कूदते हैं तो क्या होता है, नाव से कूदने पर क्या होता है, हम आगे की तरफ कूदते हैं लेकिन नाव पर पीछे की ओर धक्का लगता है, ये रिएक्शनल फोर्स है। तो ये सारे एग्जाम्पल उसी के हैं। ठीक है, बात समझ में आई थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या है, तो बहुत सिंपल सा है, एक्शन रिएक्शन। अब इसके बाद आ जाते हैं देखिए प्रोजेक्टाइल मोशन पर। प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है देखिए जानते हैं। देखिए this is the example of two D motion. सबसे पहले चीज कि ये टू डी मोशन का एग्जाम्पल है, क्यों? क्योंकि ये मोशन एक प्लेन में हो रहा है। मैंने बताया था आपको कि टू डी मोशन उसको कहते हैं जिसमें एक प्लेन में मोशन होता है।
So when an object is thrown at some angle with the horizontal, then the body moves along a parabolic path under the influence of gravity, and such motion is called projectile motion. जब कभी हम किसी ऑब्जेक्ट को क्या करते हैं, किसी एंगल पर फेंकते हैं, तो क्या होता है, ऑब्जेक्ट जो है वो एक पैराबोलिक पाथ पर चलता है, ठीक है, एक पैराबोलिक पाथ को फॉलो करता है, ठीक है। और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि ग्रेविटी का इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है, मैंने जो गुरुत्वाकर्षण बल है ना उसके अधीन वो जा रहा है, गति कर रहा है, तो उसी को हम कहते हैं क्या, प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए the motion of a football kicked by a footballer, football player, ठीक है। जैसे कि एक फुटबॉल प्लेयर है, वो अगर किसी बॉल, फुटबॉल को अगर पाँव से किक मारे तो क्या होगा, वो ऐसा ही जाएगा, है ना, पैराबोलिक पाथ पर, तो उसको भी हम क्या बोलेंगे, उसको हम कहेंगे प्रोजेक्टाइल मोशन। और एग्जाम्पल दूं तो क्या कह सकते हैं, motion of a bomb shell fired by a cannon, यानी कि किसी तोप द्वारा जो दागा गया गोला है उसकी गति, तो वो भी इसका एग्जाम्पल हुआ, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं प्रोजेक्टाइल मोशन के। चलिए अब प्रोजेक्टाइल मोशन में जो खास बातें जो अपने को ध्यान रखने लायक है वो एक बार फटाफट देख लेते हैं। देखिए तो सपोज करते हैं जो इनिशियल वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी जो है वो है u, और ये एंगल जो है ये है थीटा, क्या है, एंगल थीटा है। अब जैसे ही हमने इसको फेंका तो क्या होगा कि ये धीरे धीरे ऊपर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इसके वेलोसिटी के दो कंपोनेंट बनेंगे, यहाँ पर दो कंपोनेंट बनेंगे, देखना सुनना ध्यान से, एक कंपोनेंट इधर, एक कंपोनेंट इधर। मतलब ऐसा हम सोच रहे हैं कि यहाँ पर वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हो चुके हैं, एक कंपोनेंट जो उसको आगे बढ़ा रहा है, दूसरा कंपोनेंट जो उसको ऊपर लेकर जा रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो कंपोनेंट है ना you x, ये तो कभी नहीं चेंज होता है, थ्रू आउट द मोशन ये सेम रहता है। क्यों? क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है पीछे की तरफ या आगे की तरफ, तो इसलिए क्योंकि क्योंकि फोर्स नहीं लग रहा है तो एक्सेलरेशन जीरो, तो इस केस में यानी यहाँ पर एक्स डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। लेकिन अगर अपवर्ड, अपवर्ड मोशन की अगर हम बात करें, ऊपर की तरफ जब चल रहा है तब क्या होगा, इस केस में अगर देखें तो यहाँ एक्सेलरेशन, इसमें जो वेलोसिटी है वो मान लेते हैं इस डायरेक्शन में यू वाई है, और इस समय जो एक्सेलरेशन होता है वो माइनस जी के बराबर होता है। माइनस जी क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ग्रेविटी तो हमेशा नीचे की तरफ पुल करेगी ना, नीचे की तरफ पुल कर रही है, तो माइनस जी लेंगे एक्सेलरेशन, ठीक है। तब क्या होगा, अब क्योंकि यहां पर देखना, क्योंकि फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है तो ऑब्जेक्ट क्या होगा कि जैसे जैसे ऊपर जाने लगेगा ना उसकी वेलोसिटी कम होने लगेगी, और एक सर्टेन पॉइंट पर पहुंचने के बाद उसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, अपवर्ड डायरेक्शन में जीरो हो जाएगी। यानी यहां पर तो क्या हो गया है, वी वाई जीरो हो चुका है, इधर वेलोसिटी जीरो हो गई है। अब क्या होगा, लेकिन क्या फोर्स लगना बंद हो गया? नहीं, फोर्स तो अभी भी लग रहा है। तो उसके बाद इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी वेलोसिटी की और नीचे की तरफ हो जाएगी। देखो तो धीरे धीरे बॉडी क्या करेगी कि इसका जो वेलोसिटी का जो कंपोनेंट है ना, वर्टिकल कंपोनेंट, ये पहले वर्टिकल कंपोनेंट अगर हम देखें तो ऊपर की तरफ था, लेकिन अब वर्टिकल कंपोनेंट नीचे की तरफ हो जाएगा। देख लो बोली, जैसे अगर मैं इस पॉइंट पर अगर बात करूं तो इस पॉइंट पर अगर मैं इसका कंपोनेंट देखूं तो कुछ इस तरीके से है, क्योंकि वेलोसिटी इधर है तो इसका कंपोनेंट किधर किधर रहेगा, एक तो इधर रहेगा और एक इधर रहेगा। लेकिन इस पॉइंट पर आने पर क्या हो रहा है, देखो इसमें वेलोसिटी डायरेक्शन इधर है नीचे की तरफ, तो एक कंपोनेंट इधर होगा, एक कंपोनेंट इधर होगा, पर ये वाला कंपोनेंट कभी भी चेंज नहीं हो रहा है, देख रहे हो। ये कंपोनेंट ux पहले भी था तो अभी भी ux रहेगा, और ux को हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं, u cos theta कह रहे हैं। अगर आपको इतना नहीं समझ में आ रहा है ना कि ये ux u cos theta, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, ठीक है, सीधा सीधा याद रख लो कि कौन सा कंपोनेंट चेंज नहीं होता है, कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट चेंज नहीं होता है, और वर्टिकल कंपोनेंट में वर्टिकल डायरेक्शन में सिर्फ एक्सेलरेशन लगता है, ठीक है। अब इतना डिटेल में आपको कोई पूछा नहीं जाएगा, तो सीधा आ जाता है अपने टॉपिक पर, जो जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं प्रोजेक्टाइल मोशन से, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल पहला आपको पता होना चाहिए। तो the greatest height that the greatest height the greatest height that the body object will reach, क्या बोल, ये थोड़ा सा गड़बड़ लिखा हुआ है, ठीक है। The greatest height to which the object will reach, to which या कह दो एट विच, एट विच कह दो, ठीक है, at which the object will, the object will reach is known as the height of projectile. यानी कि जितनी अधिकतम वो जो मैक्सिमम हाइट जहां पर ऑब्जेक्ट पहुंच सकता है ग्राउंड से, तो उसी को हम कह रहे हैं maximum height, H max. H max नहीं कहो तो एच कह दो केवल, ठीक है, एच कह दो, कैपिटल एच से शो कर रहे हैं, यानी वो मैक्सिमम हाइट ही है, ठीक है। चलो आगे देखो, उसके बाद है time of flight of projectile, यानी कि कितने टाइम तक वो हवा में रहेगा, ठीक है। The total time for which the projectile remains in the air is known as time of flight, यानी कि वो समय जिस समय तक ऑब्जेक्ट जो है हवा में रहता है उसी को हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। क्या कहते हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट कहते हैं। क्लियर हो गई बात, टाइम ऑफ फ्लाइट किसको कहते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए टाइम ऑफ फ्लाइट, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, एक रेंज होता है, रेंज भी क्या होता है, the horizontal, the maximum horizontal displacement is called range, ठीक है। तो रेंज भी याद कर लेना आप, पहला रेंज देखो, रेंज क्या होता है, the the maximum horizontal horizontal displacement यानी कि देखो ऐसे समझो, देखो जो अपन ने अभी डायग्राम देखा था ना, इस डायग्राम के अंदर देखो तो ये वो दूरी थी जहां तक वो ऑब्जेक्ट जाकर के गिर रहा है। देखो यहां से फेंका था और यहां पर आकर गिरा, तो ये रेंज हुई, ठीक है, इसको आर कहते हैं, ठीक है। अब फॉर्मूले देख लो एक बार फटाफट, क्या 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 फॉर्मूले जो हम काम में लेंगे। तो देखो तीन फॉर्मूले आपके बस काम के हैं, ठीक है, आपको बस तीन फॉर्मूले याद रखने हैं। एग्जाम में अगर आ जाए कोई क्वेश्चन तो वो इन्हीं तीन पर बेस्ड आएगा, ठीक है, इतना कोई आपसे टफ नहीं पूछा जाता है आर्मी एनए में, ठीक है। एक सिंपल से तीन फार्मूला बेस्ड कोई क्वेश्चन पूछ सकता है। तो वो पहला फार्मूला होगा जो है U square sine two theta upon g, या अगर ये याद नहीं रहता है तो आप ऐसे लिख सकते हो U square two sine theta cos theta, आप ऐसे भी लिख सकते हो इस फॉर्मूले को, अपॉन जी लिख सकते हो, ठीक है। मैंने क्या किया, कुछ नहीं, साइन टू थीटा को ऐसे तोड़ के लिख दिया है, two sine theta cos theta, ठीक है। दूसरा जो फॉर्मूला आपको याद रखना है वो है U square sine square theta upon two g, ये याद रखना है, ठीक है। तीसरा जो आपको फॉर्मूला याद रखना है वो तीसरा फॉर्मूला है आपका two u sine theta upon g, two u sine theta upon g. तो जनरली इनसे काम चल जाता है इन तीन फॉर्मूला से, ठीक है। इन तीन अगर कोई क्वेश्चन आएगा भी न्यूमेरिकल, वैसे तो चांसेस बहुत कम है, बट अगर आ भी गया तो इनके बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। इन तीन इन तीन फॉर्मूले में से किसी एक फॉर्मूले से हो जाएगा। और अगर एक और जानना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, एट एच जो होता है ना, eight h इसको टू जी टी स्क्वायर होता है। इसमें टी स्क्वायर, ये टी क्या है देखो सबकी वैल्यू बताता हूँ, देखो क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। जो यू है ना, यू को हम कहते हैं initial speed of projection, initial speed of speed of projection, initial speed of projection, ठीक है। और थीटा जो है, थीटा को हम कहते हैं क्या, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन। क्या कहते हैं, angle of projection, angle of projection मतलब किस एंगल पे फेंका गया है, तीस डिग्री पे फेंका गया कि पैंतालीस डिग्री पे फेंका गया, कहाँ फेंका गया, तो वो एंगल आ जाएगा थीटा, ठीक है। और जो है जी पता ही है आप सभी को, जी होता है gravitational acceleration, gravitational acceleration, gravitational acceleration, gravitational acceleration, उसको हम लिखते हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। और ऐसे ही ये जो टी है ना, इस टी को हम कहते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। क्या कहते हैं, time of flight, time of flight कहते हैं, ठीक है। और जी तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। और एच बता ही दिया मैंने, एच क्या है, हाइट है, मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट है। और आर जो है वो रेंज है, आर क्या है आपका, रेंज। तो ये सारी सबका सारे सिंबल का मतलब पता होना चाहिए आप सभी को, ठीक है।
शिवम शर्मा जी, आपकी हिंदी में क्लास होगी, बिल्कुल होगी, आप थोड़ा सा फेथ रखें। अब यूट्यूब पे होगी या नहीं होगी ये मुझे नहीं पता, इसके बारे में जानकारी नहीं है। हाँ, उस पर शायद तुम्हारे ऐप पर क्लासेस इसकी चल रही हैं, तो एक बार ऐप पर जाकर के चेक कर लो, ऐप पर इसकी क्लासेस लग रही हैं। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहीं पर, हिम्मत सर नहीं ले रहे हैं यूट्यूब पर, क्यों सर? अब हिम्मत सर क्यों नहीं क्लास ले रहे हैं इसका रीज़न मुझे नहीं पता, क्योंकि अब हिम्मत सर अगर मुझे दिखें कैंपस में तो फिर मैं बात करूं उनसे, तो मुझे मिलता नहीं है तो मैं कैसे बता सकता हूँ कुछ। ठीक है, तो ये तो उनके आ, उनसे ही बात करने पर ही पॉसिबल हो पाएगा सब कुछ। ठीक है, हो सकता है कि कहीं बाहर गए हों। ठीक है, तो आ, ये पता करके फिर मैं बता सकता हूँ, ऐसे तो मैं कुछ भी बोल दूँ तो उसका क्या मतलब। ठीक है, तो I think जो भी मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। और आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करेंगे, मिलेंगे कल की क्लास में। Till then good luck and good bye. माता खा गए, हिंदी में लेक्चर करवाओ, हिंदी में करवाओ, मेरे को बोल रखा है इंग्लिश में पढ़ाओ।